हे गाइस, एक नए वीडियो पे आपका फिर से स्वागत है। आज के वीडियो पे आपको फिर से स्वागत करते हुए ये बोलना चाहूँगा कि कल का वीडियो नहीं आ सका क्योंकि मुझे कल एक काम से बाहर निकलना था, इसलिए मुझे समय नहीं मिला वीडियो करने पे। और आज के वीडियो पे हम लोग डिस्कस करने वाले, जैसे कि आप लोग देख ही चुके होंगे अपने थंबनेल पे, कि हमारा MERDEKA CUP का ड्रॉ आ चुका है, जो कि दो मतलब स्तर पे खेला जाएगा। एक है Semifinal, दूसरा है फाइनल। तो हमारा जो पहला ड्रॉ आ चुका है वो है मलेशिया के साथ, और मलेशिया के साथ आप लोग जानते हैं कि हम लोग जब खेलेंगे तो क्या रिजल्ट आ सकता है, तो इसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके पहले do I want to thank all my subscribers who have been helping me to grow in this channel. Thank you for helping me, thank you for subscribing to this channel और indian football को आगे लेके जाने के लिए respect all my subscribers. And जो कि अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिएगा इस चैनल को। What you are waiting for, here you will get daily updates on indian football. तो चलिए without any further ado let's dive into the video. तो आज का जो अभी न्यूज़ है, जैसे कि आप लोग अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, india का मलेशिया के साथ ड्रॉ निकला है, लेबनान का पैलेस्टीन के साथ ड्रॉ निकला है, जो कि अक्टूबर में होने वाला है। ये जो मैच होने वाला है MERDEKA CUP का, होने वाला है दो फेज़ पे। एक है कि आप लोग देखेंगे Semifinal जो कि होगा लेबनान और पैलेस्टीन और india और मलेशिया, उसके बाद होगा फाइनल जो कि दोनों टीम के विनर्स इसमें होगा, और वो जो मतलब हार जाएंगे उनके बीच में थर्ड प्लेस मैचेस होगा। तो ये है MERDEKA CUP का वो ड्रॉज। तो चलिए हम लोग तो ये तो समझ लिए कि मलेशिया के साथ हमारा जो मैच होने वाला है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, लेकिन हम लोग को ये भी सोचना पड़ेगा MERDEKA CUP जो है ना वो कप मलेशिया का ही है। So Malaysia are going to prove a good opponent in this team, क्योंकि वो लोग नहीं चाहेंगे कि अपने ही देश में वो लोग ऐसा खेले कि उनके ही प्लेयर्स को सपोर्ट करने के लिए कोई ना आए, तो वो लोग अपना बेस्ट देना चाहेंगे। तो MERDEKA CUP में मलेशिया में होने वाला है वो सुनील छेत्री खेलेंगे हम लोग के साथ, और किंग्स कप में अभी वो उनका पता नहीं, क्योंकि उन्होंने तो आप लोग ने इसके पहले वाले वीडियो में देखा ही होगा कि उन्होंने कहा कि भाई किंग्स कप में उनको थोड़ा छुट्टी चाहिए क्योंकि उनको अभी अपने फैमिली के साथ वो टाइम बिताना है, क्योंकि उनके बेबी का डिलीवरी डेट भी सामने ही आ रहा है, तो वो एक है। तो इसलिए अभी MERDEKA CUP पे हम लोग का सब फोकस रहना चाहिए। और हम लोग को लगता है कि चलिए MERDEKA CUP में अगर हम लोग मलेशिया के साथ खेल भी लेते हैं तो हम लोग को जितना, मैं तो ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि मलेशिया को हम लोग हरा ही देंगे, और अगर हम लोग हरा दे सकते हैं तो हम लोग फाइनल में जाएंगे, और जहाँ कि हम लोग को पैलेस्टीन के साथ खेलने को मिल सकता है या लेबनान के साथ, जो कि अच्छा टीम, दोनों ही बराबर रैंक में होंगे, क्योंकि एक 94 या 96 ऐसा कुछ है और एक है हमारे ही नीचे 100 पे। तो अभी हम लोग उन लोग को डिस्काउंट नहीं कर सकते एक लॉन्ग रन में। तो दोनों के बीच में किसी को भी अगर जो भी अच्छा खेला उस दिन तो वो हम लोग के साथ आएगा खेलने के लिए फाइनल, और फाइनल में हम लोग उनके साथ खेल के ये कप जीत भी सकते हैं इस बार। सो आपको क्या लगता है ज़रूर से कमेंट्स में बताइएगा। और इसी न्यूज़ के साथ अभी नेक्स्ट न्यूज़ पे हम लोग चलते हैं। सो नेक्स्ट न्यूज़ है भाई कि साजी प्रभाकरन जो कि हम लोग के यहाँ के ए I F F के जनरल सेक्रेटरी है, वो बोल चुके हैं कि भाई देखो हर एक क्लब को आप लोग अगर अभी indian football का जब इनिशियल स्टेज है डेवलपमेंट का, जब अब हम लोग को दिख रहा है कि डेवलपमेंट हो रहा है, अगर अभी आप लोग अपना महत्व नहीं पेश करते हमारे इस पे, अगर आप लोग हेल्प नहीं करते ऐसे ही प्लेयर्स को छोड़ के रिलीज़ करके जबकि उनको नेशनल ड्यूटी के लिए ज़रूरत है, तो आप लोग अभी सोच ही सकते हो कि आप लोग किसी भी कीमत पे मतलब हेल्प नहीं कर रहे हो indian football को आगे लेके जाने के लिए, तो आप लोग को छोड़ना चाहिए। और उनको ये जो स्टेटमेंट उनसे आया है ये बहुत ही ज़्यादा एक महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है, क्योंकि ये स्टेटमेंट ये बोलता है कि हमारे ए I F F का भी अब जो ओपिनियन है वो हमारे कोच इगोर स्टिमैच के साथ बहुत ज़्यादा मिलता है, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी की बात है। क्योंकि देखिए भाई, अगर हमारे पेरेंट बॉडी जो ए I F F जो indian football को रेगुलेट करती है, उनका भी ओपिनियन सेम है हमारे इगोर स्टिमैच के साथ, तो this is a very good point for the Indian football team, because हम लोग को प्लेयर्स मिलने वाले हैं before the means the premier cups like Asian cup qualifier, मतलब हमारे अंडर 23 का, उसके बाद हमारे FIFA qualifiers, A F C qualifiers for FIFA, उसके बाद हमारा एशियन कप के लिए हम लोग को मिलने वाला। तो that is to be very, that is to be discussed in the further video, but अभी जो हम लोग के लिए जो है that is very good to see that our A I F F is on the same page as our coach. तो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग ज़रूर से बताइएगा इस कमेंट सेक्शन पे, और ज़रूर से हमारे कमेंट सेक्शन में ये भी बोलिएगा कि जय हिंद और ब्लीड ब्लू, अगर आप लोग भी इंडियन सपोर्टर हैं, इंडियन टीम सपोर्टर है, ज़रूर से लिखिएगा। और ऐसे ही वीडियोस के लिए do subscribe to the channel. I will make more videos like this and I will bring more videos every day into this channel. So till then, I'll meet you in the next one. Peace off.